मत्रा बिंदावन की यात्रा करते हुए हम पहुँच चुके हैं क्रिष्ण के गाउ नंद गाउ तो चलिए जानते हैं यहां पर लोगों से कि होली को लेके वो कितने उस्साहित हैं कहां कहां से लोग यहां पर होली बनाने के लिए आये हैं और इसी के साथ आज हम नंद गाउ गुम्राज नंदगा में होली है तो पहली बार है आपका फॉस्त है तो किसा लग रहा है यहां पर होली बना रहे है तो यहां की होली किस तरह से अलग है मुंबई की होली से अलग है तो चलिए और लोगों से आप बात करते हैं जानते हैं कि किस सबसे प्रशद होली है और हम यहां से फिर बरसाना जाएंगे बहुत अच्छा लग रहा है आप सब एक फैमिली हैं सब एक फैमिली हैं हमको बहुत अच्छा लग रहा है बिल्कुल रादा रानी जिस प्रकार पहले केल थीैर सही लग राएंगanu मिलकर पूरी फैमिली यहां पर आयो है और तीन दिन के हम तूर रहेगा हमारा और फूल मस्ती फूल एंज़ रहेंगे तो कल जैसे बरसाना में लेट मार हो लीती तो कि आप लोग रहे देगा पर साना कलम नहीं कल आज ही आए हैं तो कुछ गा दीजिए कुछ भजन कुछ भी होली को रिलेटिट होली रहे रसीया होली रह हैं पर मैं लोग जीए रसीया होली रहसीया वुल यारिट को भजन को के लेप लुए को रह दोगत जीया नहीं विलेट। इँ endeavors है जानते हैं कि tätä होली को अवे से नहीं तो सब्सक्राइब के है कि अब दों हैं को ऐसे स्वर्ड consecutカल लो से अघुब आप कर हैं अटेखिते हैं सब्सक्राइब करें से अजहीं बड़ सुर्ण होले कर दो देकन किसी पर तरह कोई गुस्सा नाराजगी नहीं है आपकी लोगों की तरफ से, आप पते हैं कैसा लग रहे आपको? मैं रेक दान साही हूँ, इसके मदर हूँ है, वैसे यहाँ का सही है, जारा कोई वह नहीं है, डालना है, डालो, वारा बहुत जॉए हुआ है.